Hello guys, my name is Kuldeep and you watching Study Funda Defence. हम आपके लिए daily current affair MCQs की एक सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं, जो इस एमसीक्यूज़ की जो सीरीज़ में ऐसे क्वेश्चन इसमें लाए जाएंगे daily current current affair वाले, जो आपके CDS, CAPF, AFCAT, NDA और बाकी जो अदर एग्ज़ाम होते हैं ना, उनके लिए वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। सो आप इस सीरीज़ को काफ़ी अच्छी तरीके से देखिए और ये आपके एग्ज़ाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगी, because ये जो एमसीक्यूज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा मेहनत से सर्च किए गए हैं और उनमें ज़्यादा मतलब आर एन डी इसमें लगाया गया है। सो इस, इस सीरीज़ को काफ़ी अच्छी तरीके से आप देखिए और इनके ना आप नोट्स भी बना सकते हैं। और इसके अलावा हम इस लेक्चर की जो पीडीएफ है ना वो अपने टेलीग्राम ग्रुप पर हम शेयर कर देंगे, तो उससे भी आप उससे अपने नोट्स बना सकते हैं। तो इस सीरीज़ को आज स्टार्ट करते हैं। सो इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, what is the Akash Prime that is seen in the, मतलब अभी आकाश प्राइम है जो अभी न्यूज़ में है फिलहाल में, तो वो क्या है आकाश प्राइम, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है new broadcasting station A A R, मतलब एक ब्रॉडकास्टिंग स्टेशन है। दूसरा new broadcasting service by B S N L, मतलब एक ब्रॉडबैंड सर्विस है बी एस एन एल के द्वारा। तीसरा जो ऑप्शन सी है new version of Akash missile, मतलब एक, एक वर्जन है आकाश मिसाइल का नया न्यू वर्जन है। एंड डी ऑप्शन है नेविगेशन सैटेलाइट ऑफ इसरो, यह इसरो की नेविगेशन सैटेलाइट है। अगर आपने daily current affairs आप फॉलो करते हैं तो आप इसका आंसर तो बता सकते हैं, अगर नहीं पता तो इसका करेक्ट आंसर है C, a new version of Akash missile. मतलब ये जो आकाश प्राइम है ना, ये इसका एक नया वर्जन है आकाश मिसाइल, इसका एक नया वर्जन जिसको हम आकाश प्राइम के नाम से जानते हैं। तो इस चीज़ को आप याद रखना। जैसे कि इसमें लिखा हुआ है, इस कटआउट में लिखा है कि DRDO test Akash Prime missile. So ये द हिंदू का कटआउट है, उसमें जो डीआरडीओ है ना उसने आकाश जो प्राइम मिसाइल है उसका टेस्ट किया, वो टेस्ट सक्सेसफुल रहा है। तो इस चीज़ को याद रखना। सो जो डीआरडीओ जिसका फुल नेम है defence research and development organisation, जिसको हम डीआरडीओ बोलते हैं, उसने इसी मंडे को इस टेस्ट को किया और वो काफ़ी सक्सेसफुल रहा। और ये जो मिसाइल है ना वो सरफेस टू एयर मिसाइल है, मतलब सरफेस से अटैक करेगी और एयर में। तो इस चीज़ को रखना जिसको हम बोलते हैं सरफेस टू एयर मिसाइल, तो इस चीज़ को आप याद रखना। Then second question कि जो नीमाबेन आचार्य हैं वो अभी फर्स्ट वुमेन स्पीकर बनी है, और वो जो वुमेन स्पीकर है ना वो किस स्टेट असेंबली की बनी है, तो ये क्वेश्चन है। सो नीमाबेन आचार्य, इनका नाम याद रखना, जो ये फर्स्ट वुमेन इस वुमेन स्पीकर हैं, तो वो किस स्टेट के हैं। ऑप्शन है गुजरात, पंजाब, कर्नाटका या असम। तो इन चारों में से कोई एक करेक्ट आंसर होगा। अगर आपने न्यूज़ फॉलो करें तो आप इसका आंसर बता सकते हैं, अदरवाइज मैं आपका इसका आंसर बताता हूँ। तो इसका सही आंसर है गुजरात। सो गुजरात इसका करेक्ट आंसर है। सो जो नीमाबेन आचार्य हैं वो गुजरात स्टेट असेंबली की फर्स्ट वुमेन स्पीकर हैं, तो इस चीज़ को याद रखना। सो जैसे ये न्यूज़ आर्टिकल कटआउट है गुजरात में, नीमाबेन आचार्य अपॉइंटेड फर्स्ट वुमेन स्पीकर, तो ये पहली वुमेन स्पीकर है, इस वजह से ये न्यूज़ हमारे एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो इस चीज़ को आप याद रखना। चलो अब ने-, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the name of third ever September cyclone, मतलब अभी जो सितंबर साइक्लोन आया है उसका नाम क्या है जो बे ऑफ बंगाल में आया है। मतलब जैसे साइड नीचे का, मतलब ये इंडिया का साइड हो गया, ये बे ऑफ बंगाल वाला हो गया, ये अरेबियन सी हो गया। तो अभी जो साइक्लोन आया है वो बे ऑफ बंगाल में आया है, तो उस साइक्लोन का नाम क्या है? गीज़ा, गुलाब, गिना या गुना। तो ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शन में कोई एक सही होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है गुलाब। तो साइक्लोन गुलाब करके नाम है जिसका नाम पाकिस्तान ने दिया है, इस चीज़ को आप याद रखना। अभी हाल फिलहाल में यूपीएससी के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि ये कि साइक्लोन जो है, अभी नाम याद नहीं आ रहा, वो किस कंट्री ने दिया, तो ये क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं, तो इस चीज़ को याद रखना। साइक्लोन गुलाब था, उस गुलाब का जो नाम किसने मतलब सजेस्ट किया है वो है पाकिस्तान, तो इस चीज़ को याद रखना। ये अभी करंट अफेयर में चल रहा है। सो जैसे इसमें लिखा हुआ है कि आफ्टर गुलाब एक और नया साइक्लोन आ रहा है जिसका नाम है शाहीन, जो कि वो अरब एशिया में आएगा। अरब एशिया जैसे हमने बताया था पिछली टाइम, इधर बे ऑफ बंगाल, इधर अरेबियन सी, तो इस चीज़ अब जो शाहीन जो साइक्लोन है वो अरेबियन सी की तरफ आएगा, तो इस चीज़ को याद रखना। ये ऐसा आईएमडी ने प्रेडिक्ट किया है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो नीति आयोग है ना, उसने एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है एक किसी टेक ड्राइवन कंपनी के साथ, जो मतलब एक टेक, एक टेक जायंट कंपनी है जिसमें वो इंडिया, जिसमें वो कुछ बच्चों को जो मतलब जो इंडिया के जो बच्चों हैं उनको 112 एक एस्पिरेशन डिस्ट्रिक्ट चूज़ करेगी और उस, उस प्रोग्राम के लिए वो टेक ड्रिवन लर्निंग और फ्री एक्सेस का वो कोर्स प्रोवाइड करेगी। तो वो नीति आयोग ने किसके साथ किया है? तो इसमें ऑप्शन चार दे रखे हैं, बायजू, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट या अमेजन। तो इन चारों में से एक करेक्ट आंसर होगा। तो इसका करेक्ट आंसर, सॉरी, तो इसका करेक्ट आंसर है बायजू। सो नीति आयोग ने बायजू के साथ मिलके ये इनिशिएटिव लॉन्च किया है, तो इस चीज़ को याद रखना। Then next question, who has a taken charge as a thirty fourth director general of national cadet corps, मतलब जो डायरेक्टर जनरल हैं एनसीसी के, जिसको एनसीसी बोलते हैं, जिसको नेशनल कैडेट कॉर्प्स हैं, जो थर्टी फोर्थ हैं, वो किन, किसने चार्ज लिया है? ऑप्शन है लेफ्टिनेंट जनरल गुलबीर, Gurbirpal Singh, lieutenant general Rajiv Chopra, lieutenant general Tarun Kumar H, and then last one lieutenant general B S Sehrawat. तो इसका सही आंसर है option number A, lieutenant general Gurbirpal Singh. So जैसे ये पीआईबी का मतलब पीआईबी प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, इसका कट आउट है, तो इसमें साफ साफ लिखा हुआ है lieutenant general Gurbirpal Singh take over as a director general of NCC. तो इस चीज़ को याद रखना क्योंकि ऐसे क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम में।
देन नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें तो एक ताई ओम ओम मटक करके एक कम्युनिटी है, वो अभी न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा मतलब देखी जा रही है। तो ये जो कम्युनिटी है वो डिमांड कर रही है एसटी मतलब शेड्यूल्ड ट्राइब का जो स्टेटस है वो डिमांड कर रही है। तो ये जो कम्युनिटी है वो किस स्टेट से बिलोंग करती है, ये क्वेश्चन है। ऑप्शन है इसका आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, असम या कर्नाटका। तो ये चार ऑप्शन है, ये चार ऑप्शन में कोई एक सही होगा। तो इसका सही आंसर है, आंसर है असम। सो जी ये जो दोनों कम्युनिटी हैं, कम्युनिटी हैं ये असम स्टेट से बिलोंग करती हैं, जो कि अपने लिए शेड्यूल्ड ट्राइब का स्टेटस का वो डिमांड कर रहे हैं। सो जैसे कि इसमें कटआउट में लिखा हुआ है, दाई हिंदू का कटआउट है, तो एस टी स्टेटस डिमांड है। तो असम के जो सीएम हिमंत बिस्वा हैं उन्होंने इन कम्युनिटी के लीडर्स के साथ मीटिंग किया। तो इस चीज़ को याद रखना, ये, ये कम्युनिटी असम से बिलोंग करती है और असम के चीफ मिनिस्टर कौन है, सीएम हिमंत शर्मा बिस्वा। तो इस चीज़ को अब याद रखना। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो रिसेंटली अभी सोजात मेहंदी करके है वो उसको जीआई टैग मिला है। तो ये जो मेहंदी है वो किस स्टेट से बिलोंग करती है, वो कहाँ पर पाई जाती है, तो ये क्वेश्चन है। तो इस चीज़ को याद रखना, सोजात मेहंदी जिसको जीआई टैग मिला है। तो ऑप्शन इसमें दे रखे हैं असम, राजस्थान, हरियाणा या नागालैंड। तो इसमें से कोई एक सही आंसर होगा, तो इसका सही आंसर है राजस्थान। तो ये जो सोजत मेहंदी है वो राजस्थान स्टेट से बिलोंग करती है। सो जैसे इसमें लिखा हुआ है Sojat mehndi from Rajasthan gets GI tag. तो इस चीज़ को याद रखना, बिकॉज प्रीवियस ईयर में काफ़ी ऐसे काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं जो जीआई टैग से मतलब टैग से रिलेटेड होते हैं। लाइक किसी स्टेट में हो गया कंदमान हल्दी वाला हो गया, ये भी पूछा गया है। तो ऐसे काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे इस टॉपिक पर पूछे जाते हैं। सो, अगर जीआई टैग के बारे में देखा जाए, जीआई के फुल फॉर्म देखा जाए, उसका नाम है जियोग्राफिकल इंडिकेशन ऑफ इंडिया, जिसको हम जीआई टैग बोलते हैं। और इसका ये थीम याद रखने ना, invaluable treasure of incredible India, मतलब, मतलब अतुल्य भारत की अमूल्य निधि। ये, ये भी क्वेश्चन में काफ़ी बार पूछी जा चुकी है, तो इस चीज़ को भी आप याद रखना। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखें तो which entity operates digital sky platform in India. अगर आपने मेरी पहली वाली वीडियो देखी होगी तो आप इस क्वेश्चन का आंसर बहुत ही ईजी तरीके से कर सकते हैं। तो इसमें क्वेश्चन में यही पूछा है जो डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म है वो कौन सी एंटिटी ऑपरेट करती है। ऑप्शन है इसमें NITI Aayog, Reserve Bank of India, Director General of Civil Aviation, Ministry of Information Technology. So आपने मेरी पहली वाली वीडियो देखी होगी तो इसका आंसर आप बहुत ही इजी तरीके से कर सकते हैं। इसका सही आंसर है option number C, Director General of Civil Aviation. So ये सिविल एविएशन जो है वो इस डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म को मतलब ऑपरेट करता है। मतलब ये जो इस जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसमें यूएएस या यूएवी के बारे में इंफॉर्मेशन होती है, उनको वहाँ से उनको कुछ जो जिनके पास यूएवी होते हैं या यूएस होते हैं उनको लाइसेंस प्रोवाइड किया जाता है। बाकी अदर इंफॉर्मेशन उस पर डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म पर होती है। उसी और इसी प्लेटफॉर्म पर ही मैंने पिछली वीडियो में बताया और इस वाली वीडियो में बताता हूँ कि यूएस के टाइप बताए हैं, इसमें पांच टाइप होते हैं। तो पांच टाइप में से ये है नैनो, माइक्रो, स्मॉल, मीडियम और लार्ज। ये ना इनके वेट के हिसाब से इनको टाइप मतलब कैटेगरी में डाला गया है। नैनो वाला मतलब ढाई सौ ग्राम या उससे कम, और माइक्रो वाला ढाई सौ ग्राम से ज़्यादा या दो या दो सॉरी दो किलो से कम तक का है। और जो स्मॉल वाले होंगे वो दो किलो से लेकर पच्चीस किलो तक का होगा, मीडियम वाले पच्चीस किलो से लेकर डेढ़ सौ किलो तक का, और जो लार्ज वाले होंगे वो एक सौ पचास किलो से ज़्यादा के होंगे, तो उनको लार्ज यूएएस बोला जाएगा। और इस चीज़ को एक इसमें से एक पॉइंट ये है कि जो नैनो और माइक्रो जो माइक्रो वाले हैं इन इनको इनको उड़ाने के लिए कोई भी लाइसेंस की ज़रूरत नहीं होगी। सो अगर आपके पास nano and micro micro category का अगर यूएएस है तो इनको फ्लाई करने के लिए किसी भी लाइसेंस की ज़रूरत नहीं होगी। तो इस पॉइंट को आप याद रखना। Then next question हम इसमें देखते हैं कि which union minister has launched Ayushman Bharat digital mission. So अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियो देखी होगी तो ये क्वेश्चन भी उस वीडियो से काफ़ी रिलेट कर मतलब रिलेट है, तो इस चीज़ को याद रखना। तो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन है वो किस यूनियन मिनिस्टर ने लॉन्च किया था सत्ताईस दिसंबर सॉरी सत्ताईस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को। ऑप्शन है नितिन गडकरी, पीयूष गोयल, नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह। सो इसका करेक्ट आंसर है नरेंद्र मोदी। सो नरेंद्र मोदी जो हमें जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन को लॉन्च किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो हेल्थ आईडी है, जिसको हेल्थ आईडी है, doctor registry and the health facility registry है, वो किस चीज़ या वो किस स्कीम का पार्ट है। सो से सो ये सेम क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर मतलब जो प्रीवियस वाली जो वीडियो है मेरी उसी से ही रिलेट करता है, उसी से बिलोंग करता है। तो अगर आपने मेरी पहले वाली वीडियो देखी होगी तो आप इस क्वेश्चन का भी आंसर बहुत ईजी तरीके से बता सकते हैं। तो इसमें ऑप्शन है पीएम जन आरोग्य योजना, Poshan mission, PM digital health mission या आयुष्मान भारत। तो इसका सही आंसर है PM digital health mission. So जो हेल्थ आईडी है, जो डॉक्टर की जो रजिस्ट्री है या जो हेल्थ फैसिलिटी रजिस्ट्री है वो PM digital health mission scheme है उससे उसका पार्ट है। सो जैसे इसमें लिखा हुआ है PM Narendra Modi launches health ID digital record for citizen, तो इस चीज़ को याद रखना। सो, आज की वीडियो में जो जो लेक्चर है इसमें दस क्वेश्चन थे, दस MCQ जो हमारे CAPF, CDS, AFCAT या NDA इन एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। तो हम इन जो MCQ की जो सीरीज चलने वाली है जो डेली आया करेगी, हर सुबह नौ से दस बजे के बीच में आया करेगी, तो इस चीज़ को अब याद रखना। और इस वीडियो को मतलब इन जो MCQ की जो सीरीज़ है वो काफ़ी अच्छे तरीके से देखना, और ये जो क्वेश्चन है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आप तो आप इनको एक नोटबुक में नोट ना नोट भी कर सकते हैं, और इसकी जो इस लेक्चर की जो पीडीएफ है हम टेलीग्राम ग्रुप पर भी डाल देंगे। सो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।